आखिर कैसे एक गेम किया जैसे आज हमें महिंद्रा की थाल देखने को मिलते हैं कैसे ओरियो का यह प्रोड़क्ट मौसम बदलते ही अपना टेश भी बदल लेता है भाई फेमस कंपनीज के यह प्रोड़क्स इतने रेर हैं जितने मेरे वीडियो पे लाइक से यह कोई काफी अच्छा बिजनस भी गया हाले में कोको कोला ने अपने 127 साल मार्केट में पूरे होने पर सेलिब्रेशन भी गया था और इस सच में पहुर बड़ी बात है 127 तक मार्केट में बने रहना साथी दुनिया का सबसे पॉपलर फ्रैंट भी बनना लेकिन कोको कोला का यह मोव आपको हैरान कर देगा 2017 में आस्ट्रेलिया में एक मैरिज इक्वालिटी मॉमेंट चल रही थे और उसे टाइम पर कोको कोला एक लिमेटेड एडिशन को रिलीस करता है जिस पर वर्ड लव लिखा हुआ था हलाकि दो कैंस को साथ में खरीदना पड़ता था इस वर्ड को बनाने के लिए जो साथ मिलकर एक दिल की शेप भी बनाते थे कोको कोला मार्केटर्स की तरफ से यह बहुत अमेजिंग मुद साबित हुआ जिसके वज़े से 80% सेल्स बढ़ गए साथी में 2010 में भी कोको कोला ने मीका के साथ पार्टनर्शिप की थी जो कि एक फ्रेंड सॉंग रैटर है जिनके साथ मिलकर उन्होंने डैफ्ट पंक स्ट के लिए इन्होंने 2014 के वर्ल्ड कप में बहुत ही शांदार मौका दिया था जिसका इन्होंने बहुत अच्छे से फायदा भी उठाया और लिमिटेड एडिशन शैंपू भी लांच कर दिया जिस पर अर्जंटिना ब्राजील और मेक्सिको जैसे देशों के प्लेयर्स की फ इन्होंने अफवाह फेलाई कि युनिकॉन नाम से एक फ्रैपो कीनल ड्रिंक है जो पिंक कलर के दिखते हैं और इसे बार को कंफर्म करने के लिए लोगोंने स्टार्बक्स के पेच पर कमेंट करना शुरू कर दिया पूछने के लिए कि ऐसा ड्रिंक है भी या नहीं और य इन्हीं कुछ फ्लेवर की वजह से यह ब्रैंड्स हमेशा चल्शे में रहते हैं और इनकी सेल्स भी डाउन नहीं होती नेंबर फाय पेप्सी पेप्सी मैक्स युफा चैंपिन्स लीग का ऑफिशिल स्पांसर था जिसका इन्होंने बहुत अद्वांटेश भी उठाया और चैंपियंशिप के पैकेजिंग के साथ अपने भी मार्केट में लाउंच कर दी आइसा क्लने से पेप्सी को मार्केट में फिर से relevant होने का मौका मिला जिसकी होजह से पैप्सी की से देखते हैं यूफा की पॉपुलराधी से भी स्यादा होगी और लोग्फ देखते टाइम उससे related cold ring मतलब Pepsi को खरीदना ज्यादा पसंद करते थे फिसे पी कर वो मज़े से गेम देखते थे वह आप जितने मज़े से वीडियो को देख रहे हो हागे आपको इससे भी ज्यादा मज़ा मिलने आला है पर वह यहाँ देखो आप में से 10% लोगों ने भी सबस्क्राइब नहीं किया है तो अब भी सबस्क्राइब मारो भाई ने में सेन आखिर कैसे एक गेम के जैसे आप थाव जैसे कार को देख पा रहे हो थाव इंडे के सबसे ज्यादा famous कास में से एक है जिसके बहुत सारी लोग दिवान है लेकिन बहुत कम लोग जानते है थार heavily inspired है जीप कंपनी से जो बिलकुल थार जैसे ही कास बनाती है लेकिन जीप ने अपने एक कार बनाने के लिए Call of Duty Black Ops से partnership की थी लेकिन गेम में कार इतनी ज्यादा अच्छी लग रहे थी कि इसे डियल लाइफ में बिलकुल चेंज नहीं किया गया और ऐसे आप एक गेम से inspired होकर भी कहाल देख सकते हो और ऐसे बनी जीप से inspired कार और ऐसे जीप वालों को Call of Duty से inspiration मिले और महिंद्रा वालों को जीप और अपल दुनिया का सबसे ज्यादा महंगा मुबाइल ब्रैंड है इसके popularity आप इस बात से लगा सकते हो कि iPhone 15 खरीदने के लिए लोगों ने घंटों तक लाइन में दिजार किया लेकिन आपल के जो रेड प्रॉडक्स आते हैं अगर आप उनके रेड प्रॉडक्स लोगे तो एक्चुली इनके प्राइस का एक छोटा सा पोशन HIV और AIDS जैसी बिमारें के लिए यह charity में देते हैं और यह बस आपल के रेड प्रॉडक्स लेने पर ही देते हैं जो कि सच में एक बहुत इच्छी बात है निया मनाएं सैमसन ने मावल के साथ पार्टनर्शिप करके बहुत सारे फैंस का दिल चीत लिया था जिसे जानकर आप भी शौक हो जाओगे सैमसन ने मावल के साथ पार्टनर्शिप की थी Limited Iron Man S6 Edge बनाने के लिए इस फोन में Red and Gold डिजाइन था जैसा आपको Iron Man के सूट में देखने को मिलता है इतना ही नहीं इसका Software भी Iron Man Theme पर ही बेस था और वैसे ही Features के साथ साथ यह आता था जिसे फोन ज्यादा सी ज्यादा Super Hero फैंस को बहुत पसंद आ सके इसलिए ही इसको ऐसे बनाया गया था ने मिटें रोलेक्स दुनिया का सबसे लक्षरी वाच ब्रैंड है लेकिन इसकी पार्टनर्शिप आप जानती भी नहीं होंगे रोलेक्स हल्क रोलेक्स की सबसे बेस्ट वाचिस में से एक है जैसा इसका नाम है उसी के हिसाब से इसका डाइल भी है जो ग्रीन का लवका है 2010 में रोलेक्स हल्क बनाना बन कर दिया था जिसके जैसे इसकी कीमत आस्मान फाड़ का निकल गई इस मॉडल के वाल्यू डबल से भी ज्यादा हो गई थी 2020 और 2022 के जून में लेकिन 2023 में यह हल्क फिर से अफॉरड़ बन गी जिसके लिए आपको सिर्फ घर बिसना पड़ सकता है जैसे की आप सब जानते हो प्लेस्टिशन उन्हें कंपनी मनाते हैं और इसी कंपनी के पास स्पाइडर मैन के राइट्स में जिसके हो जैसे यह अपने स्पाइडर मैन एडिशन PS5 लाँच किया था जो स्पाइडर मैन फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं था जिसके कवर डिजाइन में दिखाया गया था कि वेनम स्पाइडर मैन के सिंबॉल को टेक कवर कर दा है जो यह भी दिखाता है कि गेम में प्लेयर भी कई बार वेनम सिंबियोट से लडाई करेंगे इस पाइडर मैन एडिशन के साथ कस्टमाइज प्लेय स्टेशन भी था उसके कंट्रोलर के साथ ही एक उपन भी जिसके हेल्प से आप स्पाइडर मैन के डिजिटल कॉपी खरीच सकते हो लैंबोगी ने दुनिया के सबसे 30 कार्स बनाने के लिए जानी जाते हैं साथ ही ट्रेजर कंपनी भी हाई परफॉर्मंस गेमिंग और डिवाइस अक्सेसरीज बनाती हैं लेकिन इस बार इन दोनों कंपनी ने टाइड किया अपना स्पेशल गेमिंग लैप्टॉप बनाने के लिए वैसे इस लैप्टॉप की केमा 4 लाग रुप है जिसके एज़े से इसे खरीदना तो मुश्किल है लेकिन इन दोनों कंपनी के फैंस के लिए ये कुछ अमेजिंग डील है लैप्टॉप पर जैसे कि ये लैप्टॉप लैंबॉर्गी ने रिवेउल्टर से इंस्पायर है इसलिए इस पर तीन लाइन पैटन बनाया गया है जो दिखाता है कि कार कितनी अमेजिंग है और स्लीक डिजाइन के साथ आती है इसे आप मेंसे मोशली लोग जानते होंगे अगर नहीं जानते तो बता दो ये एक लक्षरी ब्रैंड जिसे ज्यादा तल सेलिप्रिटी ओन करते हैं जो बहुत सारी चीज़े बनाता है जिसकी कौपी भी आपको हाल जगर देखने को मिल जाएगी और इस सिर्फ एक कच्छ निकलते जिसवाज़े से कस्टम हमेशा अक्साइटेड हैं यह सोचकर कि पूरी दुनिया में ऐसे कुछ ही लोग हैं जिन्होंने यह सेम टीशर्ट पहने होगी सुप्रीम सबसे पहला बस इक स्केटबूर्ट ब्रैंड था लेकिन अब पूरी दुनिया में लूगों का यह फेवरेट ब्रैंड बन चुका हैं नेमफोटेर मैगी हाड इंडियन की पहली नूडल चॉइस है लेकिन जब उन्होंने एक बार बैन होने के बार फिर से कमबैक किया था तो मैगी ने अपने न्यू फ्लेवर भी लांच किये थे जो काफी लिमिटेड टाइम के लिए अव गया है यह पांच मसालों का एक ऐसा मिक्स्टर है जो हर बेंगाली के किछन में मिल जाएगा और यही चीज आपको इसके पैकट पर भी देख सकते हो जिसमें पांच पाइसे दिखाए गये हैं फ्लेवर के साथ ही मैगी ने भूंबाया चैट मसाला और सुपर चननाई नू के लिए बहुत जरूरी हैं क्योंकि इंडिया में बहुत सारी लोग वेजिटेरियन ही हैं वैसे कि आपनी कभी इन फ्लेवर को टीश किया था और आप इन फ्लेवर में से कौहन से स्टेट से हो कमेंट में जरूर बताना मैं हर एक कमेंट बढ़ता हूं लेकिन यह तो ठीक ह आप अपने नल के पानी को बस इस बॉटल में डालकर इसे 50 लाक रुपे में बेच सकते हो यह वीडियो नहीं देखा तो क्या देखा यह वीडियो को अभी दबाओ क्योंकि बहुत मुझेदार है और हां यह वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मन भूलना मिलते हैं अगले वड़े में तब तक के लिए बाए